कोशल के साथ और रही अफेर की खबरों पर अपना रियाक्शन दिया है साथ ही उन्होंने रंबीर कपूर को लेकर भी इंटरिव्यू में बात की है ऐसे मैं आप भी जाना चाहेंगे कि आखिर सल्मान खान को छोड़ कर किसे डेट कर रहे हैं काट्रीना माधम तो आएए देखें काट्रीना की ये लव रिपॉर्ट काट्रीना केफ इस वक्त सल्मान खान के साथ अपनी फिर्म भारत का प्रमोशन कर रही है लेकिन काट्रीना और सल्मान की शानदार कैमिस्ट्री देखकर फैंस उमीद कर रहे हैं कि काट्रीना उनसे शादी कले लेकिन दूसी तरफ काट्रीना के लिंक अप की खबरें फेमस उरी स्टार विकी कोशल के साथ उड़ रही है कहा जा रहा है कि विक्की काट्रीना को लेकर सीरियस हैं और उन्हें पिक और डॉप की स्वीधा भी दे रहे हैं वो उनके हर इवेंट में मौझूद रहते हैं लेकिन जैसे ही काट्रीना कैफ को इन बातों के बारे में पता चला उन्होंने तुरंत अपना रियक्शन दिया काट्रीना ने कहा है कि वो फिलहाल सिंगल है और किसी को डेट नहीं कर रही है हला कि एक इंट्रीवी के दौरान काट्रीना ने अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के बारे में काफी खुलासे किये उन्होंने इंट्रीवी में किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन इतना जरूर कहा है कि फिल्म बार बार देखो कि शूटिंग के दौरान जब वो थायलन गई थी तो बेहत अपसेट थी और बार बार एक चीज उन्हें काफी परिशान कर रही थी हाला कि वो कौन सी चीज थी इसका खुलासा उन्होंने नहीं किया लेकिन इतना तो तैह है कि काटरीना उस वक्त ब्रेक अप के दौर से गुसर रही थी क्योंकि जन्वरी में ही रनबीर कपूर और काटरीना कैव का बेक ब्रेक अप हुआ था काटरीना ने अपने ब्रेकप के बारे में कहा कि वो ब्रेकप के बाद बेहट तूट गई थी और वो दौर उनके लिए किसी जटके की तरह था लेकिन उसके बाद शायद उनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में काफी बदलावाए हैं उन्होंने आगे कहा कि जब मेरे आखरी रेलेशन्शिप का अंत हुआ तब मैंने अपने बारे में और अपनी लाइफ के बारे में बहुत सारी चीजों के बारे में सोचा और तै कि आज हो गया सो हो गया मैंने उन चीजों को फेस करने की ठानी और आज वो वही कर रही है वहीं जब कट्रीना से विकी कोशल के साथ चल रहे अफियर की खबरों के बारे में पूछा गया तो कट्रीना ने साफ कहा कि वो किसी भी रोमेंटिक रिष्टे में नहीं है वो सिंगल है और इस वक्क किसी को भी डेट नहीं कर रही है हाला कि पिछले इंट्रव्यू में काट्रीना ने कहा था कि इंद्रस्ट्री में कई अच्छे लड़के हैं जिनने वो डेट करना चाहती है लेकिन अब महस दो इंटर्व्यू के बाद काट्रीना ने अपना बयान बदल दिया है कि वो काम पर फोकस कर रही है और किसी को डेट नहीं कर रही है कहीं ऐसा तो नहीं कि ये सब कट्रीना कैप सल्मान खान के लिए कह रही है आखिर वो उनकी भारत में जो है क्यों सही कहा ना